Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, कल का ब्लॉग जहाँ से ख़त्म किया था वहीं से ब्लॉग की फिर से शुरुआत कर दी है। तो आज हमारे यहाँ बहुत तेज़ बारिश हुई है और आज भी घर में भी पानी थोड़ा बहुत पहुँच गया है, क्योंकि जब तेज़ बारिश होती है तो थोड़ा बहुत पानी बरामदे में भी पहुँच जाता है और दरवाजे के सामने तो बहुत ज़्यादा रपटन्ना सा हो गया है और इतने टाइम एकदम से अंधेरा सा छा गया है, क्योंकि बहुत तेज़ बादल छा गए हैं। और फिर उसके बाद में बहुत तेज़ बारिश हुई थी, लगभग साढ़े चार बजे तक बारिश हुई थी। और बुआ और पापा गए थे बाहर को, तो इतने टाइम आ चुके हैं, लेकिन बुआ और पापा पूरी तरह से दोनों लोग भीग गए हैं, क्योंकि बारिश में ही चले आए थे घर पर, काफ़ी टाइम भी हो गया था। और यहाँ पर बुआ प्रसाद लेकर आई हैं, क्योंकि बाहर गई थी सत्संग सुनने के लिए। काफ़ी दिनों के बाद अब की बार सत्संग बुआ गई हैं सुनने के लिए, तो ये तो सबके लिए प्रसाद भी लेकर आई हैं। तो यहाँ पर सभी लोग प्रसाद ले रहे हैं, बूंदी है और साथ में केले का प्रसाद है और थोड़ी बहुत चीज़ें और भी बुआ लेकर आई हैं, जो कि साथ में आरोही के लिए खाने के लिए समोसा सभी लोग खाएंगे और सब्जियां भी लेकर आई थी। और अब हम लोग आ चुके हैं पीछे वाले घर में, बूंदें बंद हो चुकी हैं। तो वैसे तो हम लोग पहले सुबह से ये सोच रहे थे कि आज जो मूंगफली के दाने हम लोगों ने उस दिन फोड़े थे वही वाले हम लोगों ने कहा कि बनाएंगे, सुबह के टाइम फोड़े थे। तो फिर सभी ने प्लान बना लिया कि नहीं, मूंगफली की सब्ज़ी नहीं बनेगी। और पापा फिर बाज़ार से कटहल भी लेकर आए थे, तो फिर कटहल की सब्ज़ी बनाई है और थोड़ी सी रोटियां बनाएंगे। और यहाँ पर भौरियाँ बन रही हैं, क्योंकि भौरियाँ बारिश के दिनों में बहुत ज़्यादा सभी को पसंद हैं। तो भौरियाँ यहाँ पर बस अब से, सेंकने के लिए तैयार हो चुकी हैं। ननद जी हमारी बना रही हैं, बड़ी वाली ननद जी और छोटी वाली दोनों लोग बना रही हैं। आज मैंने तो नहीं आटा उटा लगाया था, मैंने बस बाद में सेंक दी थी यहाँ पर बैठकर, क्योंकि दीदी ने आग तैयार करके दे दी थी और इन्होंने भौरियाँ बना कर दी थी। तो बाद में बैठकर मैंने सारी भौरियाँ सेंक दी थी बैठे बैठे। और थोड़ा सा रपटन्ना हो जाता है तो फिर पीछे वाले घर में थोड़ा सा आना जाना मुश्किल हो जाता है। तो बस हम एक ही बार आए थे यहाँ पर बैठकर, बस भौरियाँ अच्छे से सेंक दी थी। और बारिश के दिनों में खासकर जब बारिश होती है तब बहुत ज़्यादा मन होता है कि भौरियाँ खाएं। तो आज भी हमारे यहाँ भौरियाँ ही बन रही हैं, इतनी सारी भौरियाँ बनी हैं। और दीदी की बिटिया का ज़्यादा मन था कि भौरियाँ बनाओ, क्योंकि वहाँ पर ये लोग शहर में रहते हैं तो इतनी जल्दी जल्दी से ये सारी चीज़ें नहीं बन पाती हैं। तो हम लोगों ने कहा कि चलो बना लेते हैं, जब तक हैं तब तक जो ये चीज़ें जो है ना कि वहाँ पर जो चीज़ें नहीं मिलती हैं वो यहाँ पर बनाकर खिला देते हैं।
और इधर आरोही भी आ गई थी भौरिया बनाने के लिए, लेकिन आरोही फिर जो है ना कि उनकी साधना की चोटी बनाने लगी थी। इसको चोटी बनाते हुए बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर इसने तो आज एक भी भौरिया नहीं बनाई थी, सारी भौरिया हमारी ननद जी ने बनाई हैं और एकदम से गोल गोल भौरिया बनाई है, एकदम से आलू की तरह। तो ये वाली भौरिया जब सिकती है तो बहुत अच्छी लगती है और अंदर तक बहुत ही अच्छे से सिक भी जाती है, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर जो भी भौरिया बन चुकी हैं वो मैंने रख दी हैं तसले में अच्छे से पकने के लिए। और ये वाली तब तक हमारी थोड़ी बहुत भौरिया पक जाएगी, पत्ते हम निकाल देंगे, उसके बाद में वो वाली रख देंगे। तो यहाँ पर अभी दो चार अभी बननी बाकी भी हैं भौरिया, और जो बाकी की जो मैंने रख दी हैं वो पलट रहे हैं बराबर से। जितनी जल्दी जल्दी भौरिया को पलटते रहो उतना ही भौरिया हमारी अच्छे से बनेगी और जलेगी भी नहीं, क्योंकि एक दिन अभी बीच में हम लोगों ने बनाई थी भौरिया तो अच्छे से नहीं बन पाई थी, थोड़ी सी जल भी गई थी और अच्छे से सिक भी नहीं पाई थी। तो आज मैंने कहा हम सेकेंगे तो अच्छे से सिक सिक जाएंगे, क्योंकि बराबर से यहाँ पर बैठना होता है। जब भौरिया बनाओ तो बराबर से एक लोग यहाँ पर बैठे रहो तब अच्छे से भौरिया बनती है। और आप सभी ज़रूर बताना कि किस किस को भौरिया खाना सबसे ज़्यादा पसंद है। हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद है और सभी को जहाँ तक है पसंद है, लेकिन आरोही के पापा दांत की वजह से नहीं खाते हैं। तो वो तो है कि अंदर अंदर के जो इसका गूदा होता है वही खा लेते हैं और जो इसका छिक्कल होता है वो निकाल कर रख देते हैं, वो दांत से नहीं कटता है। और बादल अभी भी छाए हुए हैं, हल्की हल्की सी बूंदें पड़ रही थी, बाकी तो अब बारिश खुल गई है और काफ़ी बारिश हुई है। बाहर की साइड में बगिया की तरफ पानी ही पानी भर चुका है। आज तो बहुत ज़्यादा पानी भर गया है, क्योंकि अब तो ज़मीन में भी पानी जा नहीं रहा है और ज़मीन भी जो है ना कि अब गीली, अभी ज़मीन सूखी नहीं थी अच्छे से, तब तक बारिश हो गई। गर्मी की वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, वैसे इतनी ज़्यादा अभी जल्दी बारिश ना होती, आज तो बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी। और यहाँ पर पत्ते कुछ तो निकल गए हैं, कुछ निकालने बाकी हैं, तो अच्छे से निकाल कर मोहरिया अच्छे से सेंक लेंगे धीरे धीरे। और थोड़ी सी आग भी कम पड़ गई थी तो दीदी ने दूसरी आग भी तैयार कर दी थी। और इधर फिर हम घर पर आ गए थे। अभी हमने वहाँ पर बुआ को बैठाल दिया था, मैंने कहा तब तक यहीं पर बैठो। और हम आ गए थे घर पर क्योंकि रोटियां भी सेंकनी थी और कटहल की सब्ज़ी तो हम बनने के लिए रख कर गए थे, तो कटहल की सब्ज़ी भी बन गई है। और इधर रोटियां भी मैंने थोड़ी बहुत सेंक ली हैं। और अभी बनाएंगे चटनी, जो कि हरा धनिया, टमाटर और हरे मिर्च, क्योंकि सभी लोग भौरिया खाएंगे चटनी के साथ में। चटनी के साथ में अच्छी लगती है, या फिर हो बैंगन का भरता। तो बैंगन का भरता तो नहीं है, लेकिन हम चटनी बनाकर ले आए थे, बहुत ही पसंद आई थी आज सभी को भौरिया।
और यहाँ पर सभी के लिए खाना परोसा जा रहा है तो सभी लोग खाना खाने के लिए यहाँ पर बैठ गए हैं। और उसके बाद में आप सभी से हम मिले हैं दूसरे दिन सुबह के टाइम तो आप सभी को हमारा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। आज है एक अगस्त दिन है बृहस्पतिवार का और सुबह के सारे काम हो चुके हैं। इधर आरोही को मैंने तैयार कर दिया है। आरोही जा रही है बच्चों के साथ में स्कूल, क्योंकि आरोही इन दिनों में बहुत ज़्यादा मन से जाती है। सुबह सुबह तैयार हो जाती है और अपना होमवर्क भी कर लेती है और जल्दी से ही स्कूल चली जाती है। और आज बनी है मूंगफली की सब्ज़ी जो कि कढ़ाई में, और एक सब्ज़ी और बनी है लौकी की सब्ज़ी। तो लौकी वाली सूखी सब्ज़ी बनाई है और एक हो गई है मूंगफली की सब्ज़ी और चावल भी थोड़े से बनाए हैं। तो यहाँ पर आरोही के पापा भी खाना खाने के लिए आ गए थे और दीदी की बिटिया के लिए खाना लगा दिया है तो सभी लोग खा लेंगे। जो भी लोग आते रहेंगे उन लोगों को खाना परोसते जाएँगे और एक साथ में बैठकर शाम के टाइम में तो सभी लोग खा लेते हैं, लेकिन इतने टाइम जिसको भूख जल्दी लग जाती है वो लोग पहले खा लेते हैं और जो बाद में रह जाता है वो बाद में खाता है। और यहाँ पर सारी रोटियाँ बना लेते हैं, पतली वाली फुलकिया जो कि परथन लगाकर। तो जब चूल्हे पर मैंने कहा चलो बनाते हैं, और आज सब्ज़ी वैसे थी तो मोटी रोटी वाली, लेकिन मोटी सभी नहीं बनाई थी, दो चार रोटियाँ बाद में मोटी बना ली थी, क्योंकि जो लौकी की सब्ज़ी होती है मोटी रोटी के साथ में अच्छी लगती है। और नंदद जी हमारी सेंक रही हैं, क्योंकि फिर से दोबारा से कंडा लकड़ी गीला हो गया है, तो थोड़ा सा जब गीला हो जाता है लकड़ी कंडा तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है चूल्हे पर रोटियाँ बनाने में, लेकिन फिर भी हम लोगों ने चूल्हे पर ही रोटियाँ बना ली थी। और आज बृहस्पतिवार का दिन था तो आज लड्डू गोपाल का जन्मदिन भी है, तो दीदी ने खीर भी बनाई है। यहाँ पर इतनी खीर बना ली है प्रसाद के लिए और खीर बनकर तैयार हो गई है। उसके बाद में दीदी यहाँ पर पूजा कर रही हैं, सारी तैयारी दीदी ने कर ली है और भोग लगाने के लिए खीर भी लेकर आ गई हैं, यहाँ पर रख ली है। तो वैसे तो हमें जो लड्डू गोपाल की पूजा की जाती है इसका नियम नहीं पता है कि इस तरीके से पूजा की जाती है। दीदी अच्छे से पूजा कर लेती हैं। और जो है ना कि कभी मैंने जो है ना कि जन्माष्टमी को ही पूजा करते हैं, उसके अलावा ये रोज़ वाली पूजा लड्डू गोपाल की नहीं करते हैं, तो दीदी हमारी करती हैं। तो यहाँ पर आरती कर रही हैं दीदी जी। और वैसे दीदी बोल रही थी कि किताब नहीं लेकर आए हैं, नहीं तो आरती दो चार उसमें बहुत ही अच्छी अच्छी लिखी हैं। और पूजा हो गई थी दीदी की, उसके बाद में हम सभी ने खाना खा लिया है। और यहाँ पर थोड़े से कपड़े जो कल के थे सूख नहीं पाए थे, वो कपड़े मैंने सुबह सुबह ही फैला दिए थे सूखने के लिए। और आज धूप बहुत तेज़ निकली है, एकदम से कड़ाके वाली धूप निकली है, आंखें एकदम से चौंधिया जाती हैं, इतनी तेज़ धूप निकली है।
और थोड़े बहुत जो भी मैंने कपड़े धुले हैं वो फैला देते हैं। थोड़े बहुत नहीं, आज बहुत सारे कपड़े धुले हैं। आरोही के पापा के कपड़े बहुत सारे पड़े थे, वो भी मैंने धुल कर आज डाल दिए हैं और हेल्प करा दी थी आरोही के पापा ने, तो जल्दी हो गई थी। वैसे अकेले से मुश्किल हो जाता है कपड़े वपड़े धुलना, पानी की वजह से अकेले से सारे काम मुश्किल हो जाते हैं करना। पानी मिल जाए तो अकेले धीरे धीरे करते रहो। तो आज मैंने आरोही के पापा के सामने ही सारे कपड़े धुले थे, तो उन्होंने हेल्प करा दी थी, तो जल्दी से धुल गए थे। और यहाँ पर फैला देते हैं सारे कपड़े जल्दी से, क्योंकि धूप बहुत तेज़ लग रही थी और हल्के फुल्के बाद में बादल आ जाते हैं, तो सुबह सुबह जितनी जल्दी कपड़े वपड़े का काम हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। क्योंकि कल भी बारिश होने लगी थी, तो कल के भी हमारे बहुत सारे कपड़े पड़े थे भीगे हुए, तो वो तो अब सूख गए हैं, तो घर चलेंगे तो उनको लेकर चलेंगे। और यहाँ पर इतने सारे तो आरोही के पापा के ही कपड़े हो गए हैं, बाकी आरोही के भी कपड़े थे और हमारे भी कपड़े हैं, तो सारे कपड़े अच्छे से फैला देते हैं। और अभी हमारे घर के थोड़े बहुत काम फैले पड़े हैं, वो भी करेंगे। तो आज हमारे नंद जी के थोड़े से पैरों में दर्द था, क्योंकि उनको भी थोड़ा सा कभी-कभी दिक्कत हो जाती है, कहीं तो सर्दी हो जाती है या फिर पैरों में दर्द होने लगता है। तो वो लेटी हुई हैं, तो हम लोगों ने कहा कि चलो सारे काम धीरे-धीरे कर लेते हैं। तो आज हमारी बड़ी ननद जी लग गई हैं, दीदी जी। तो यहाँ पर दीदी बर्तन धुल रही हैं और हम मांज रहे हैं। वैसे <laughs> अकेले से भी धुल लेते, लेकिन थोड़ा सा टाइम लग जाता, तो साथ में हमारी दीदी जी धुलवाने लगी हैं बर्तन। तो धीरे-धीरे मैंने कहा चलो ये काम कर लेते हैं चौका बर्तन के, क्योंकि चौक खाने पीने के जब काम हो जाते हैं उसके बाद में चौका बर्तन के काम थोड़े से ज़्यादा फैल जाते हैं। और बर्तन सारे यहाँ पर पड़े हैं, जितने बर्तन रसोई में रखे थे वो सारे बर्तन हैं। कढ़ाई, कुकर, भगोना और जितने भी बड़ी-बड़ी कटोरी हैं सारे बर्तन रखे हुए हैं। तो अच्छे से पहले मैंने कहा सारे बर्तन हम मांज देते हैं राख लगाकर, क्योंकि राख से एकदम से बर्तन चमक जाते हैं और थोड़ा बहुत काला ला लगा होता है वो भी छूट जाता है। चूल्हे पर भी चढ़ते हैं और गैस पर भी बर्तन चढ़ते हैं, तो राख लगाने से जल्दी से बर्तन साफ़ हो जाते हैं। और उसके बाद में मैंने मांज कर रख दी थी कढ़ाई। कढ़ाई थोड़ी सी इन दिनों में अच्छे से साफ़ नहीं हो पाती है, बारिश की वजह से बहुत जल्दी से जकड़ जाती है। और यहाँ की कर दी है मैंने साफ़ सफाई पूरे की। और अब लग चूल्हे की पुताई करनी बाकी थी, तो चूल्हे की पुताई भी कर देते हैं। दीदी की बिटिया ने यहाँ पर झाड़ू लगा दी थी, तो बस अब पुताई करनी बाकी है। वैसे वो लोग पुताई उताई नहीं कर, करते हैं, क्योंकि उनके घर में पुताई उताई का कोई काम नहीं है। वैसे तो पुताई भी वो वो कर देती, तो मैंने कहा चलो पुताई हम कर देंगे। तो थोड़ा सा अभी गर्म ही चूल्हा है, तो मैंने कहा चलो पुताई कर देते हैं। अब की बार मिट्टी बहुत ज़्यादा इससे छूट रही है, कभी-कभी गर्म चूल्हे की ही पुताई कर देते हैं तो उसकी वजह से मिट्टी फूल गई है, रिपेयरिंग करने वाला चूल्हा हो गया है। तो सोचते हैं कि कहीं और जगह पर जब सेट करेंगे तब वहाँ पर रिपेयरिंग करके अच्छे से रख देंगे। तो मैंने बस पुताई कर दी है और इधर आए थे आज हमारी देवरानी जी के पापा जी, जो कि हमारे चाचा जी। तो यहाँ पर बैठे हैं, सभी लोग बातें आते कर रहे थे, क्योंकि अब तो सावन सावन के काफ़ी दिन भी हो चुके हैं तो सौनी चलने लगी हैं तो सौनी लेकर आए हैं हमारे चाचा जी। और वैसे देवरानी जी तो हमारी नहीं है यहाँ पर साथ में जाती भी, लेकिन जब नहीं है तो जो बिटिया हैं यहीं पर पास में ही हैं, जो कि देवरानी जी की बहन। तो उनके यहाँ भी अभी इनको जाना है तो थोड़ी बहुत देरी के लिए रुके थे, उसके बाद में फिर चले गए थे। और फिर हम लोगों ने बनाया था खाना खाना बनाया था। आज कढ़ी चावल बनाएँगे और कढ़ी चावल कई दिनों से बनाने वाले थे क्योंकि मट्ठा भी रखा था हमारे पास, लेकिन ये सोचते सब्ज़ी भी रखी थी तो सोच रहे थे कि आज बनाएँ या कल बनाएँ। और कल जो है ना कि बनाने वाले थे तो बुधवार का दिन पड़ गया था तो मैंने कहा चलो आज बना लेते हैं। तो शाम के टाइम में फिर कढ़ी चावल बनाए थे और पकौड़ियाँ यहाँ पर मैंने बना ली हैं। आज पकौड़ी वाली कढ़ी बनाएँगे। थोड़ी ही बनाई है, ज़्यादा भी ज़्यादा नहीं बनाई है, बस थोड़ी सी बना ली हैं। और यहाँ पर छौंक देते हैं कढ़ी को तो बेसन जो है उसको घोल लेते हैं अच्छे से। और वैसे तो कढ़ी बनाना आप सभी लोग जानते हो जिस तरीके से बनाई जाती है। और यहाँ पर जीरा डाल देते हैं थोड़ा सा और तेल सरसों का डाला है क्योंकि पहले पकौड़ियाँ मैंने रिफाइंड से निकाली हैं और बाद में फिर डाला है सरसों का तेल। सरसों के तेल से ही छौंका लगाएँगे। और हल्दी इन दिनों में हल्दी, मिर्च सभी मसाले पिस रहे हैं सिलबट्टे पर तो हमारी ननद जी पीस कर ले आई थी हल्दी। और यहाँ पर हल्दी को अच्छे से भून लेते हैं, उसके बाद में घोल डालकर अच्छे से कढ़ी को पका लेंगे। और कढ़ी जो है ना कि हर सब्ज़ी से इन दिनों में अच्छी लगती है। और सब्ज़ी जो है ना कि कभी कभी थोड़ा सा अगर पतला रसा हो जाता है या कुछ भी तो वो थोड़ा सा टेस्ट बिगड़ जाता है। तो कढ़ी इन दिनों में हमें बहुत ज़्यादा पसंद आती है तो जब भी मन होता है तो कढ़ी बना लेते हैं। तो आज मैंने कहा चलो बना लेते हैं और मट्ठा भी अब की बार थोड़ा सा अच्छा था, अच्छे से कढ़ी बन गई थी, ना तो खट्टा था ना तो ज़्यादा वैसा मीठा वाला था। और यहाँ पर थोड़ा सा और अभी पानी बढ़ाएँगे क्योंकि उस दिन बहुत ज़्यादा गाढ़ी कढ़ी बन गई थी तो आज पतली कढ़ी बनाएँगे, ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनाएँगे। जब ज़्यादा गाढ़ी कढ़ी हो जाती है तो एकदम से थोड़ी देर के लिए अगर रख दो तो जम जैसी जाती है। तो यहाँ पर अच्छे से चलाते रहेंगे जब तक कढ़ी में उबाल नहीं आ जाएगा, उसके बाद में हम डालेंगे पकौड़ी। और पकौड़ी भी बहुत ही अच्छे से आज बन गई थी। थोड़ी देर के लिए मैंने बेसन को फेंट कर रख दिया था तो अच्छे से फूली फूली एकदम से एक पकौड़ी बनी है। और इतनी ही पकौड़ी बनाई है, दो चार आरोही ने खाई हैं और एक आध हमने भी खाई है। तो इतनी जो है वही डाल देंगे पकौड़ी। और यहाँ पर उबाल बस आ चुका है, डाल देंगे पकौड़ी।
और गर्मी से आज इतनी ज़्यादा फिर से हालत ख़राब हो गई है। कल तो अच्छा मौसम था, ठंडा मौसम था, बिल्कुल ही पता ही नहीं चला दिन का कि कितने टाइम दिन निकल गया और गर्मी भी नहीं थी बिल्कुल भी। और सुबह के टाइम इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं थी, लेकिन इतने टाइम थोड़ी सी ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पसीना निकल रहा है चेहरे से। और इन दिनों में हमारा चेहरा भी बिल्कुल ख़राब हो गया है। जो पसीना निकलता है वो एकदम से चपक जाता है और उसी की खाल जैसी जो है ना कि बंध जाती है, वही निकलती रहती है। तो अच्छा नहीं, चेहरा बिल्कुल भी दिखने में अच्छा नहीं लगता है। आप सभी को पास से दिखाएंगे किसी दिन। और यहाँ पर डाल दी हैं मैंने पकौड़ी, तो इतनी ही पकौड़ी आज बन पाई हैं, तो कोई बात नहीं, एक एक दो दो पकौड़ी सभी लोग खा लेंगे। और वैसे पकौड़ी इतना ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन डालना ज़रूरी होता है। और ढककर अब रख देंगे पकने के लिए, अब छोड़ देंगे क्योंकि गर्मी बहुत तेज़ लग रही है यहाँ पर। जब तक हम बैठे रहे बहुत तेज़ गर्मी लग रही थी। और चूल्हा अच्छे से जला देंगे, एक मोटी लकड़ी थोड़ी सी लगा देंगे तो अच्छे से पकती रहेगी। और अब बहुत तेज़ ही तेज़ से उबाल उबाल आने लगा है कढ़ी में। और मैंने कहा एक दो बार चला कर देख लेते हैं अच्छे से, फिर इसको ढक देंगे और चलेंगे तब तक थोड़ी देर के लिए बाहर, क्योंकि बहुत तेज़ गर्मी लग रही थी इतने टाइम। और सभी लोग इधर फिर शाम के टाइम में खाना खाने के लिए बैठ गए हैं। तो यहाँ पर दीदी की बिटिया हैं और दीदी आज थोड़ा सा परेशान थी पेट की वजह से, तो उन्होंने खाना नहीं खाया था शाम के टाइम में। और अभी जल्दी ही सभी ने खाना भी खाया। तो जिन लोगों को भूख लगी है वो लोग खा रहे हैं इतने टाइम, और जिनको नहीं लगी है वो लोग थोड़ा सा लेट खाएंगे। आरोही के लिए यहाँ पर छोटी थाली में हमारी ननद जी ने खाना लगा दिया है। और इधर आरोही के पापा बैठे हैं, पापा बैठे हैं, बुआ, सभी लोग यहीं पर बैठे। और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा।